अक्सर आपने फिल्मों में देखा होगा कि जेल में बंद कैदी सामान बना, बनाते हुए दिखते हैं। आज हम आपको Rishikesh के पूर्णानंद मैदान में लगे सरस मेले में कुछ ऐसी चीज़ें दिखाएंगे जो हरिद्वार ज़िले में बंद जिला कारागार हरिद्वार में बंद कैदियों द्वारा सामान बनाया गया है। ये देख सकते हैं कुछ नीचे यहाँ पे मैट है और जिनके द्वारा उनको ट्रेनिंग दी जा रही है, जो कैदियों को ट्रेनिंग दे रहे हैं, आइए उनसे ही बात कर लेते हैं। आपका नाम?
मेरा नाम सर अब्दुल्ला अहमद है।
अच्छा, आप किस तरीके की ट्रेनिंग जो है कैदियों को दे रहे हैं?
मैं उनको कालीनों के मतलब जितने प्रकार के बनते हैं उन सब की ट्रेनिंग देने की कोशिश करता हूँ, ताकि वो जो है यहाँ से निकलने के बाद आगे कुछ कर सकें, अपने लिए, अपने परिवार के लिए और पूरे समाज के लिए।
अच्छा, मतलब ये काम करवाने का उद्देश्य उनके दिमाग से क्राइम को हटाना है और जो समाज की मुख्य धारा है उस पर जोड़ना है।
जी। हाँ। जी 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 बिल्कुल, ताकि वो जैसे कि उनको बिल्कुल किसी तरीके से अछूता ना समझा जाए कि ये कि कोई गलती देखिए किसी से भी हो जाती है, अब एक गलती के लिए पूरी ज़िंदगी उसको अलग कर दिया जाए तो वो भी ठीक नहीं है। तो इस वजह से उनको ये काम सिखाया जाता है, वो करते हैं तो उनको मेहनताना मिलता है। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ कर ही रहे हैं, उनसे किसी प्रकार के कुछ सहयोग नहीं है। हर चीज़ मिलता है उनको, खाने का भी, रहने का भी। और
अच्छा, आपसे एक चीज़ पूछना चाहूँगा, जिस आपने बताया कि उनको मेहनताना मिलता है, कितना मिलता है उनको मेहनताना एक दिन का? अगर हम बात
ये तो देखिए उसमें क्या है कि उसमें कई प्रकार के होते हैं। जैसे आप कहीं काम सीखने गए, जो सीखने वाले होते हैं उनको 40 से 45 रुपए था, अभी शायद हमारे मंत्री जी ने कुछ बढ़ाने की घोषणा की है। अभी इस वक्त हम मेले में हैं, इस वजह से हम पक्का बता नहीं पाएंगे।
पता नहीं,
जी, पहले 45 था और जो उनसे ऊपर के हैं उन हाँ, पर डे, पर डे था।
ये एक दिन का आपने बताया कि इतना पहले मिलता था, अब जो बड़ा है वो।
और उसके अलावा जो है उनके खाने पीने की पूरे दिन की व्यवस्था अच्छी की जाती है, मतलब बेहतर, जो कि मतलब जैसे अब वो कर रहे हैं।
अच्छा, आप कितने सालों से कैदियों को ये ट्रेनिंग दे रहे हैं?
मैं 2009 से दे रहा हूँ भाई साहब। पहले देहरादून में था, देहरादून जेल में तकरीबन 2009 से 2013 तक रहा, ट्रेनिंग देता था। फिर वहाँ पे काम चला और वहाँ अभी भी काम चल रहा है। और उसके बाद 13 से लेके अभी 23 चल रहा है, Haridwar Jail में चल रहा है।
तो आप ये ट्रेनिंग काफ़ी लंबे समय से दे रहे हैं।
जी जी बिल्कुल।
चलिए, और आपसे भी जान लेते हैं, आपका नाम?
मोहम्मद सलीम मास्टर।
अच्छा, आप किस प्रकार की ट्रेनिंग कैदियों को देते हैं?
देखिए, वहाँ पे आ, हमारा मेन उद्देश्य होता है कि उनको अच्छी से अच्छी स्टाइल दिया जाए बनाने के लिए, जिसमें वो सीखें।
क्या आप क्या सिखाते हैं उन्हें? कपड़ा बनाना या क्या?
उनको हाँ नहीं, उनको आ, सिलाई करना सिखाते हैं, कटिंग करना सिखाते हैं, पैकिंग करना सिखाते हैं, प्रेसिंग करना सिखाते हैं।
अच्छा, आप कितने समय से दे रहे हैं ये ट्रेनिंग?
हाँ, अभी तो आ, हमारा कोई एक साल हुआ है।
एक साल हुआ है।
हाँ, एक साल से हमने स्टार्ट किया है वहाँ पे।
अच्छा,
तो अभी लोअर, टी शर्ट, ड्रेस, टॉप, ब्लाउज ये सब बनाना स्टार्ट किए हैं वहाँ पे।
अच्छा, इनमें पुरुष ही कैदी होते हैं या महिलाएं भी हैं?
नहीं, पुरुष ही हैं, महिला नहीं है वहाँ।
महिलाओं को नहीं दी जाती है। तो आप देख सकते हैं कि जो कैदी हैं, जिनसे भूलवश कोई ऐसा क्राइम हो जाता है जिसके कारण वो जेल की सलाखों के पीछे पहुंच जाते हैं, उनको समाज की मुख्य धारा में लाने के लिए सरकार द्वारा उनको वहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है कपड़ा बुनाई की और जिस तरीके से यहाँ पे कॉलिन है इसको बनाने की। तो इस तरीके की तमाम जो कैदी हैं ये उनके द्वारा यहाँ पे जो सरस मेला लगा है उनके द्वारा ये चीज़ें बनाई गई हैं और इनको बेचा जा रहा है। कैसा रिस्पॉन्स है यहाँ पे?
बहुत अच्छा।
लोग ले रहे हैं इन चीज़ों को।
हाँ, जी, जी।
अच्छा, ऐसा तो नहीं है कि आप वो लोग देखते हैं कि कैदियों द्वारा बनाया, कोई मन में ऐसा देखने भी आ रहे हैं कि कैसा बनाया है,
नहीं देखने आते देखने आते हैं देखने आते हैं, कैसा बनाया है।
तो कुल मिला के अच्छा रिस्पॉन्स है।
ये हाँ, अच्छा है।
अच्छा, ये चीज़ें बनने के बाद और जब यहाँ से बिकेगी तो ये चीज़ें खबर वहाँ भी पहुँचती है कैदियों में कि आपका ये माल पड़ता है उनको?
नहीं मालूम पड़ता है पड़ता है।
तो उन...
माल वहीं से कभी उठता है ना तो मालूम पड़ता है कितना पहुँचा कितना घटा।
अच्छा, तो उनको खुशी होती है कि हमारा बना हुआ बिक रहा है।
ये रहता है। हाँ, नहीं नहीं खुशी होती है। बराबर।
तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो कहना चाह रहे हो।
ये फर्नीचर भी फर्नीचर भी बना हुआ है उन्हीं का। हाँ, फर्नीचर भी हाँ।
अच्छा, फर्नीचर भी वही बना रहे हैं। और इसके अलावा आप अलमारी भी आपने दिखाई है।
और आल आल अलमारी भी है। ये पूरे पूरे वहीं
जी जी,
ये सब भी हैं।
का बना।
ये सब ये सब भी उन्होंने बनाया है।
ये ये सारे वहीं के हैं, ये जितने भी हैं, ये हैंड नोटेड में है ये।
अच्छा,
जैसे आप इसे दन भी बोल सकते हैं, जो हमारे यहाँ ऊपर दन बनाए जाते हैं ना, ये वो वाली क्वालिटी है, ये हैंड टफ्टेड वाली क्वालिटी है।
हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
तो कई प्रकार के हम उनसे बहुत सारी क्वालिटी का हमने धीरे धीरे यही तो उन्हें सिखाया इतने सालों में, ताकि उन्हें किसी प्रकार की जो वो करना चाहें वो कर सकते हैं।
हर हर क्वालिटी का मतलब बन रहा है जेल से छूटने के बाद जब वो जाएं।
जी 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 बिल्कुल। और हमसे जो हो सकता है वो हम सहयोग करते हैं उनके, जैसे घर पे खड्डी वड्डी लगवाना हुआ।
अच्छा, आपसे एक चीज़ जानना चाहूँगा, आप ट्रेनिंग मास्टर हैं, आपके संज्ञान में ऐसे कोई कैदी है जिन्होंने जिनको आपने ट्रेनिंग दी हो और वो जेल से छूटने के बाद इस काम को कर रहे हो?
जी। हम्म हम्म हम्म। ए, हाँ, बहुत से हैं, जैसे कि एक तो मैं आपको बताता हूँ, अ, थल के हैं एक दो जने, और उसके अलावा और भी लोग हैं, लगभग मान लीजिए आठ दस लोग अभी तक हो चुके हैं।
चलिए नाम मत लीजिए। अच्छा, आप जो आपके संज्ञान में है जेल से छूटने के बाद ये काम कर रहे हैं, आजीविका उन्होंने इसको बना लिया है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अब वो भी कर रहे हैं, हमारा सहयोग भी रहता है।
सहयोग, अच्छा, बाहर जेल के बाहर भी आप सहयोग कर रहे हैं।
बिल्कुल। जेल के बाहर ही सहयोग रहता है, जेल के अंदर तो खैर वो हमारे अंडर में सिर्फ काम तक ही सीमित रहते हैं, बाकी तो जेलर के अंडर में होते हैं वो।
चलिए। हम्म हम्म हम्म।
जी।
तो देखिए, ये एक बड़ी अच्छी बात इन्होंने कही है कि जो जेल से छूटने के बाद कैदी इसको अपनी आजीविका बना रहे हैं और अपना घर जो है इन चीज़ों से चला रहे हैं। फिलहाल आप Rishikesh की खबरों को देखने के लिए बने रहिए Punjab Kesari टीवी के साथ।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।